Yeah, good evening and uh, welcome Yash and Vaishali to this podcast of bizruptors. Bizruptors में हम उन लोगों को लेके आते हैं जो ऑर्डिनरी हैं, थे और अब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनने की जर्नी पर चल पड़े हैं। ठीक है, तो फॉर द फर्स्ट टाइम बड़ा इंटरेस्टिंग ये है कि हस्बैंड वाइफ आ रहे हैं हमारे, और वो भी यंग कपल। या तो यश, आपने और राज ने बिजनेस स्टार्ट किया, both of you are chartered accountants, qualified CAs, right? Okay, and then later on Vaishali joined.
Correct.
Good, good, good. अच्छा बताइए, what was the inspiration behind starting this business?
So farmse uh, was born in 2018 as a name, but we actually started in 2019. So after finishing my CA, while I was pursuing my CA, मैं ये श्योर था कि मुझे लाइफ टाइम वो, अ, बैठ के काम नहीं करना है, बिकॉज मेरा आर्टिकलशिप वाज थ्रू आउट बैठ के वी वर वर्किंग। तो after finishing my CA, I straight away मैंने दिल्ली में एक लॉ फर्म ज्वाइन किया, बिकॉज उसमें ट्रैवल काफ़ी इन्वॉल्व था एंड आई लव ट्रैवलिंग। तो आई वर्क देयर तीन चार महीने और फिर मुझे एक अपॉर्चुनिटी यूरोप में सेलेक्ट किया गया, जहाँ पे I was representing India to teach European students about Indian culture. तो वहाँ पे बारह लोगों के साथ हम रहे अलग-अलग देशों से, और वहाँ रहते हुए मुझे रियलाइज़ हुआ कि अक्रॉस द ग्लोब लोग अच्छा खाने के लिए एक रुझान बढ़ रहा है और लोग अच्छा खाना चाहते हैं। फिर, अ, क्योंकि मेरे में ट्रैवल का कीड़ा था तो यूएस जाने का सिक्स मंथ्स में एक प्रोग्राम बन गया और थ्री मंथ्स वहाँ रहने के बाद मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि इंडियन कम्युनिटी जैसे यूएस में बहुत स्ट्रांग है, और क्योंकि वहाँ मैं इंडियन फैमिलीज़ के साथ रह रहा था तो, अ, ईटिंग हैबिट्स में मुखवास एक इंटीग्रल पार्ट हमेशा लोगों का रहा है। अ, इनफैक्ट कुछ कॉन्वर्जेशन में ऐसा भी था कि उन लोगों को लगता था कि यार अब इंडिया में मुखवास वो पहले जैसा मिलता नहीं, क्योंकि पहले तो दादी, अ, मम्मी वगैरह बना के वो देते थे, और अब जो मिलता है लोग बनाते नहीं है घर पे, तो जो मार्केट में मिलता है it is full of sugar preservatives. When I came back मैंने राज से डिस्कस किया कि यार देख ऑर्गेनिक हेल्दी नेचुरल इस फूड का ट्रेंड अक्रॉस द ग्लोब है, and Raj is a foodie, उसको हर चीज़ खाने का शौक है। तो क्योंकि उसने भी, हम दोनों ने सीए साथ में की बॉम्बे, हम दोनों साथ में पढ़े हैं स्कूल में, इनफैक्ट हम तीनों एक ही स्कूल में थे।
अच्छा, okay, fine. So are you an chartered accountant?
No, no, I am not chartered accountant. I've done masters in luxury brand management.
वाह, बहुत बड़ी डिग्री है तो।
<laughs>
सीए तो छोटी सी है, दो वर्ड की, खत्म हो जाता है। <laughs> जी या सो
So, uh, I came back, I discuss with Raj के यार अर्बन एरियाज में लोगों को फूड का इतना नॉलेज नहीं है, अच्छा खाना सब ढूंढते हैं, और अब इंडिया उस सिचुएशन में है कि लोग अच्छा खाना ढूंढते हैं अर्बन एरियाज में। पहले तो ऐसा था कि भाई हमारा तो यहाँ से आ रहा है, गाँव से आ रहा है, सब अच्छा ही है।
So we started researching. एक स्पेशल फैक्ट ये पता चला कि लोग मतलब जैसे आर पेरेंट्स ऑल्सो सब अटेंशन ये देते कि भाई कौन सी गाड़ी लेनी है, कौन सा शर्ट पहनना है, लिवाइस का शर्ट पहनना है, गाड़ी लेनी है तो इस ब्रांड की लेनी है, बट खाना कहाँ से खाना है, हमारा खाना कैसे हमारी प्लेट पे आ रहा था, कोई उसको अटेंशन नहीं दे रहा था। हमारे पेरेंट्स को भी नहीं पता था कि हमारा जिस फार्म से आ रहा है वहाँ पे full chemicals, fertilizers, preservative spray होते हैं। Pali is a very small town Jodhpur के पास में, बट छोटे शहरों में सबको लगता है कि हमारा तो यही पास वाले खेत से आता है, वो तो खुद ही करता है हमारा आदमी। बट यूरिया, डीएफई, इतने सारे फर्टिलाइजर्स खाने में जा रहे थे, वो लोगों को पता नहीं था। तो हमने सोचा कि अब दोनों फाइनेंस बैकग्राउंड से, आ, खाने का कोई नॉलेज नहीं इतना शौक के अलावा, तो हमने सोचा पहले फूड को समझते हैं अच्छे से। So we came to Ahmedabad because Ahmedabad is a city of foodies and very close to Rajasthan, तो very comfortable for us. हम अहमदाबाद आए, we joined a NGO called Srishti.
अच्छा।
It's based in Gujarat University. तो सृष्टि थर्टी इयर्स से गुड फूड सिस्टम्स में काम कर रहा था, तो हमने वहाँ पे वॉलंटियरिंग की सिक्स मंथ्स रूरल एरियाज़ में जो ग्राउंड लेवल पे लोग अच्छा बनाते हैं, फार्मर्स अच्छा ग्रो करते हैं, उनसे मिले कि क्या प्रॉब्लम है करंट फूड चेन में और आप क्या नया लेके आते हैं सृष्टि के सात्विक फूड फेस्टिवल में, जो एनुअली दिसंबर में होता है। सो, हम लोगों को बहुत इंसाइट्स मिले, बहुत कनेक्शंस मिले ऐसे ग्राउंड लेवल के लोगों की जो अच्छा बना रहे थे। उसी से बस वो सारा डेटाबेस बना के हमने शुरू कर दिया अहमदाबाद में। टू मेड, हमको सिटी इतनी पसंद आ गई है, हमने कहा यार बॉम्बे बहुत रेली है, ये हमारे लिए life time, we can not live in that small space and too fast of a life. वो हमने देख लिया, हमने सीख लिया। But to start off, Ahmedabad is a very good space, people are friendly, अच्छी सिटी है, एवरीथिंग इज रीचेबल. तो we started in Ahmedabad and शुरू करते ही we started with vegetables, fruits and mukhwases, because Raj की मॉम बहुत अच्छा मुखवास बनाते थे।
अच्छा।
तो वो राजस्थान में ऐसा होता है, हर फेस्टिवल में जब आप जाते हो तो पूरा टेबल सजाते हैं नाश्ते से।
जी।
तो उन नाश्ते में जब वो मुखवास जब होता था तो वो बॉटल की बॉटल एक एक जना ख़त्म कर लेता था। तो हमने सोचा ठीक है वेजिटेबल फ्रूट के साथ अब आंटी कुछ अच्छा बनाती है, तो वो भी हमने इंट्रोड्यूस किया। Few years into the journey of farmse we realised कि यार ये कैटेगरी हमारे लिए सबसे अच्छी है, वेजिटेबल फ्रूट्स और बाकी चीज़ें तो लोग दे रहे हैं, बट मुखवास इंडिया का इन्वेंशन है, बट अभी भी वो इतना कचरा मिल रहा है मार्केट में, तो why not disturb that market. And now farmse is totally focused on becoming number one clean mukhwas brand.
अच्छा।
So when we say clean, हाँ, when we say clean, it is sugar free, no flavours, no additives, all high quality ingredients and more of nuts and uh, dry fruits rather than वो शक्कर वाली सौंफ, rather than वो चेरी uh, जो कलर्स एंड फ्लेवर्स से बनती है। मोर ऑफ गुड इंग्रेडिएंट्स जो हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा हो, कुछ मुखवास हमारे स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स को भी एड्रेस करे, जैसे एसिडिटी है या उनको, एंड एक ओवरऑल अच्छा फीलिंग दे, बट then हम कुछ गंदा नहीं खा रहे हैं।
तो ये farmse का मतलब कैसे, how did you come arrive at this name farmse?
सो राज एंड राज और मैं बहुत सारे फार्म्स पे जाते थे जब हम सात्विक पे काम कर रहे थे, तो कोई वुमेन एंटरप्रेन्योर्स या जिनसे भी मिलते थे पीपल, अ, मतलब हम लोग क्लोजली फार्म पे बहुत रहे हैं पाली में, क्योंकि पाली छोटी सिटी है तो वहाँ पे आउटिंग्स कुछ होता नहीं था। हमेशा हमारे पिकनिक्स या वीकेंड्स फार्म पे रहते थे। सो दैट फार्म लाइफस्टाइल हमारे बहुत क्लोज है स्टार्टिंग से। जब हमने यहाँ से सामान जब ये हमने इकट्ठा किया तो वी रियलाइज्ड कि हम जहाँ जहाँ से प्रोक्योर कर रहे हैं, डायरेक्ट फार्मर्स हैं, जिन लोगों से प्रोक्योर कर रहे हैं, कुछ वुमेन्स जो कुछ अच्छा बना रही हैं, दे आर डायरेक्ट सोर्स। तो farmse एज अ नेम जस्टिफाइज के directly from the source, authentic, clean and Indianise version. Farm आप देखेंगे इंग्लिश में और से हिंदी में है, तो वो इंग्लिश से ऐसा लगता है ये ब्रांड इंडिया से है। और क्योंकि हम ग्लोबल लेवल पे ले जाना चाहते थे इस ब्रांड को, तो we thought it is a very apt name, ताकि फार्म ग्लोबली कहीं भी लोग समझ सकते हैं और से देख के लोग समझ सकते हैं कि ये कुछ इंडिया से हैं। So that was the idea and wanted to वो एकदम authentic from the source, genuine, clean लगे उसके लिए।
ओके, तो ये, अ, इस इंडस्ट्री को क्या कहते हैं, जिस मुखवास इंडस्ट्री को इंग्लिश में क्या कहते हैं?
मुखवास इंडस्ट्री थोड़ा सोफिस्टिकेटेड वर्जन अपन उसको बोलेंगे तो trail mixers, uh, is the right.
Healthy trail mixtures we can say, या which we you can have like कभी भी खाने के बाद खा लिया या कभी दिन में भूख लगा तो वी कैन हैव, ऐसे ही मंचिंग के लिए खा लिया रेदर देन ईटिंग बिस्किट्स या ऐसा चॉकलेट्स, तो वी कैन हैव, मीठा भी हो जाता है प्लस टेस्टी भी हो जाता है and good for health also. या so it's
And when Vaishali says मीठा, अगेन हम लोग स्वीट शक्कर बिल्कुल नहीं डालते हैं। सो हम लोग जेठी मध, dates, coconut sugar, dry dates, ऐसे जो ऑल्टरनेट्स टू शुगर हैं उसी को हम यूज़ करते हैं।
गुड गुड। तो ये इस इंडस्ट्री को आपने ये बता दिया कि आपने कैसे सिलेक्ट किया और आपने ऑलमोस्ट उसको फाइनलाइज कर दिया कि हमको सिर्फ मुखवास पे ही करना है, फोकस करना है।
करेक्ट।
तो बाकी सारे प्रोडक्ट्स का फिर क्या हुआ?
सो, uh, ऐसा a lot of what we have learned in our journey is focus is important. जब हमने शुरू किया हम काफ़ी सारी चीज़ें कर रहे थे। uh, हम वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ग्रॉसरीज, किचन के काफ़ी सारे ऑल्टरनेट्स प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे थे। जैसे जैसे हम ब्रेनस्टॉर्म करते हैं, Vaishali joined in 6 months later.
So I think farm ऐसा स- हर कोई ग्रोसरी, वेजिटेबल, फ्रूट्स हर स्टोर करता है। अब अहमदाबाद में it's they are like more than 10 से 15 स्टोर्स होंगे जो ऑर्गेनिक स्टोर्स बन के सेल कर रहे हैं। ऑफकोर्स वो ऑर्गेनिक भी होगा, ऑथेंटिक होगा, वी डोंट नो। लोगों को समझाना कि वो ऑर्गेनिक है या नहीं, it's also a big question, because आजकल के लोग प्राइस ज़्यादा देने के लिए 10 सवाल भी पूछते हैं कि भाई अगर मैं 100 रुपए की चीज़ को दो सौ, ढाई सौ रुपये दे रही हूँ तो क्यों दे रही हूँ, उसके रीज़न पीछे रीज़न भी होना चाहिए। ऑफकोर्स उसको समझा भी सकते हैं, हमारे पास अब testing reports everything, we are genuine, but I think don't, I don't know कि लोग उसको अच्छे से समझ पाएँगे नहीं समझ पाएँगे, उनके लिए सच है या नहीं है, लोग ऑर्गेनिक के नाम पे सच में बेच रहे हैं ऑर्गेनिक या नहीं बेच रहे हैं। रिपोर्ट तो हर कोई करवा सकता है, हर कुछ हो सकता है इंडिया में, ऐसा कुछ नहीं कि क्या सच है क्या झूठ है, सब कुछ इजीली अवेलेबल है। ऑल्सो हमको लगता है, अ, ग्रॉसरी में इतना मार्केट नहीं है। मुखवास ऐसी चीज़ है, कोई भी अगर आपको भी कोई पूछे कि आपको कौन सी अच्छी सी मुखवास की ब्रांड पता है, तो आई डोंट तो आई डोंट थिंक सो कि आप इसको एक अच्छे से नेम कर पाओगे।
बता ना पाए।
So we wanted to become number 1 mukhwas brand globally, जहाँ पे हम हेल्दी स्वीट वाइज टेस्ट में भी अच्छा हो, बॉडी के लिए भी अच्छा हो, हेल्दी इंग्रेडिएंट्स हो, कोई भी प्रिजर्वेटिव कलर्स नहीं हो। तो हमारा फोकस ये है कि हम लोग इसी को अच्छा लाइक ग्लोबल लेवल तक पहुंचा सकें।
वैशाली, आप इतनी पैशनेट लग रही हैं जवाब देने में, तो आपने इतना लेट क्यों ज्वाइन किया farmse को?
So basically I, I have done fashion designing और मेरा कोई इंटरेस्ट था नहीं फूड में, and just that I was working farmse के सामने एक ऑफिस था ऐलान करके, आई यूज्ड टू वर्क
लगता नहीं कि आपको फूड में इंटरेस्ट ना हो।
नहीं था पहले, बट आई थिंक अभी 3 साल हो गए मुझे काम करते करते, तो I think it's a good industry for me. जब भी मैं सामने काम कर रही थी farmse के, जस्ट लाइक तब तक farmse इन्वेंट भी नहीं हुआ था, farmse स्टोर भी नहीं था तब मैं, जहाँ मैं ऐलान में काम कर रही थी। काफ़ी टाइम, 2-3 महीने मैंने काम किया, मैं बहुत खुश नहीं थी उस काम को लेके, मुझे लगता था बहुत डिप्रेसिंग है मेरे लिए, बिकॉज आई थिंक वहाँ का जो मेन लेडी थी वो भी मेरे लिए इतना अच्छा मोटिवेटेड नहीं थी। तो मैंने यश को बोला यार मुझे मज़ा नहीं आ रहा है यहाँ पे काम करने के लिए, एंड मैंने फिर वो काम छोड़ दिया। उसके बाद मैंने खुद से लाइक मैंने फैशन डिज़ाइनिंग किया, तो मैंने काफ़ी एग्जीबिशंस किए, एंड देन कोविड आ गया। कोविड में कुछ सब कुछ जो करना है घर से करना है। अभी तब तक तो मैंने स्टार्ट ही किया था एग्जीबिशंस करना, तो मेरे पास इतना कोई डेटा भी नहीं था ना, मैं इतने अच्छे रीच पे थी। एंड यश का farmse का काम चल रहा था और वो सब घर, घर से होने लगा, एंड मैंगो सीजन आ गया। मैंगो सीजन आ गया तो उसके पास वर्क इतना ज़्यादा था कि वो खुद से भी हैंडल नहीं कर पा रहा था, उसको भी किसी की ज़रूरत थी। तो उसने बोला चल तू भी फ्री है, तू थोड़ा हेल्प कर दे। तो मैंने हेल्प करना चालू किया और हेल्प करते करते मुझको 3 साल हो गए कि मैं इसी farmse में ही काम कर रही हूँ आज, और शादी भी कर ली, because we are childhood friends.
और शादी भी कर ली।
हम लोग को <laughs> 10-11 साल हो गए एक दूसरे को जानते जानते, तो I think it's a good.
<laughs> अच्छा, वेरी नाइस, वेरी नाइस, बड़ी अच्छी बात है। गुड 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 गुड। तो आप लोगों की बिजनेस जर्नी भी स्टार्ट होगी और पर्सनल लाइफ की भी जर्नी स्टार्ट होगी।
पर्सनल लाइफ की जर्नी पहले ही शुरू हो गई थी। बिजनेस तो कोइंसिडेंशियल था।
जी,
तो मैं बिजनेस में एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट जो मुझे लगती है कि लक जो बोलते हैं वो इतना स्ट्रांगली मैं समझता हूँ। एक छोटा सा इंसिडेंट ये कि जैसे she said के 2019 सितंबर ऐसा टाइम था जब राज की एंगेजमेंट हुई थी। एंड उस वक्त बिजनेस हमारा जैसे हमने सिक्स सेवन मंथ शुरू ही हुए थे, हम हम लोग we come from business families, हम तीनों बिजनेस फैमिलीज से हैं। तो हमारे पेरेंट्स के हम दोनों ओनली सन हैं। तो एक प्रेशर हमेशा फैमिली से रहता था कि यार तुम लोग ये सब्जी फ्रूट थर्टी फोर्टी रुपीज़ अ के जी का आइटम तुम सेल करते हो, तो सेल सेल हाँ, मतलब हमारा जेन्युइनली एक फूड ट्रक था जो अहमदाबाद में हम लेके निकलते थे, मैं और राज ड्राइव करते थे।
ठेला लेके निकलते हो।
तो मेरे डैड मतलब ऑपोजिट वे में बोलूँ तो मेरे डैड का business is into silver utensils manufacturing.
वाह
तो माय डैड्स जो मेरे डैड आइटम बेचते हैं वो sixty thousand seventy thousand के जी होता है। तो पापा जब अहमदाबाद वो फर्स्ट टाइम तब आए थे जब हमने स्टोर शुरू किया गुलबाई टेकरा में। तो वो आए तो क्योंकि डे वन होता है तो लोड बहुत था, तो पापा बिलिंग काउंटर पे थे। तो पापा ने बिल करना शुरू किया तो पापा बोले टमाटर तीस रुपये किलो, सिक्सटी, पूरा बिल बनाया। डे एंड में पापा मुझे बोलते यश ये तू क्या कर रहा है, मतलब मैं सिक्सटी साठ हज़ार सत्तर हज़ार रुपये किलो का आइटम मैं बनाता हूँ और ये तीस रुपये किलो चालीस रुपये किलो के कैलकुलेशन में पूरा दिन मेरा निकल गया। तो what is it that you want to do? And that day we realised के uh, मतलब कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं है। ऑफ कोर्स मेरे डैड हमारे कंफर्ट को, जैसे हर पेरेंट्स सोचता है कि उनके बच्चों को पूरा कंफर्ट मिले, वो क्यों प्रॉब्लम देख रहे हैं, बट मुझे लगता है कि वो जब टाइम था जब हमने स्टोर शुरू किया, दैट जस्ट रिवाइंड करे उसके दो हफ्ते पहले तो हम ऐसा सोच रहे थे farmse बंद कर देते हैं।
ये भी खट्टी मीठी यादें हैं, काफ़ी सारे एक्सपीरियंस, सक्सेस और फेलियर की कहानियाँ हमने आपसे सुननी है, क्योंकि व्यूअर्स को बड़ा इंटरेस्ट होगा, उनको स्ट्रेंथ मिलेगी।
वो मैं तो ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। Six months into the business, क्योंकि हमने आज तक बहुत कंफर्टेबल लाइफ पेरेंट्स ने दी है। अहमदाबाद में हमारा कोई सपोर्ट नहीं था टू स्टार्ट विद। तो राज और मैं आए, सिक्स मंथ्स हमने बहुत मेहनत की, राइट, डे एंड नाइट। हम कब खाना खाते थे, कब आनंद से हम, मुझे याद है हम स्टार्टिंग में दो ऑर्डर्स में एक्टिवा पे हम लोग सिक्सटी किलोमीटर्स दूर सब्जी लेके आए, सौ सौ दो दो सौ kilo on the Activa, sixty kilometre Activa. हमारे घर वालों को अभी तक वो बात पता भी नहीं होगी, आज पता चल जाएगी।
आप पता चल जाएगी।
सो, वो टाइम जब हमने देखा, हमने सिक्स मंथ्स मतलब ऑलमोस्ट अ ईयर हमने बहुत मेहनत की फर्स्ट इनिशियल बिजनेस मॉडल पे। हमको लगा ये वर्कआउट नहीं हो रहा है, क्योंकि लोगों को वेजिटेबल फ्रूट्स पहुंचाना, सही तरीके से पहुंचाना अहमदाबाद के एक्सट्रीम टेम्परेचर्स में नॉट अ ईजी टास्क. तो हमने सितंबर में सोचा ठीक है चलो अब ऑल्टरनेट है अपने पास, एक अपॉर्चुनिटी है घर पे, तो वापस चल लेते हैं घर पे। बट मैं थोड़ा कंसिस्टेंट था राज को कि राज यार कुछ ट्राई करते हैं, और uh, मैं ऐसा था कि लोगों से मिलता रहता था, और राज हमेशा मिलता है तो लोगों से मिलता रहता है मिलता रहता है, उससे होगा क्या। लकीली हमने एक, एक जन से हम मिले थे, डमरू करके एक योगा स्टूडियो सॉर्ट था, हमने एक छोटा सा पॉपअप किया था वहाँ पे। उनका एक कनेक्शन था वंदना जी अग्रवाल, अहमदाबाद में she works in Dream Foundation, philanthropist है, काफ़ी सोशल काम करते हैं एनजीओ में। तो वंदना जी अग्रवाल से हम मिले और उन्होंने बोला कि यश ये जो तुम करना चाहते हो अच्छा आइडिया है, और कोई कम्युनिकेशन हुआ तो हमने बोला वंदना जी बिजनेस इतना अच्छा चल नहीं रहा है, क्योंकि वो भी फार्मर्स से काफ़ी काम करती थी उनको अपलिफ्ट करने के लिए। हम बंद करने का सोच रहे हैं। वंदना जी बोले तुम रुको, आ, मैं तुमको कनेक्ट करती हूँ शिल्पा पटेल से। तो Shilpa Patel is the director at Shilpgram. So उनसे कनेक्ट किया, रियल एस्टेट का अच्छा काम है उनका। तो शिल्पा पटेल जी ने मतलब उनसे फर्स्ट टाइम मिले तो वो बोले कि यश मेरी एक प्रॉपर्टी है which is a empty property six seven years से in the main location Gulbai Tekra पे प्रॉपर्टी है ग्राउंड फ्लोर पे, मैं वो तुमको जगह फ्री ऑफ रेंट देती हूँ फॉर सिक्स मंथ्स। सितंबर नाइनटीन से तुम मार्च तक उसमें काम करो, तुमको लगता है बिजनेस चल रहा है यार अब हो रहा है तो तुम आगे कंटिन्यू करना, नहीं लगता है तो आ, तुम बंद कर सकते हो, तो तुमको सिक्स मंथ्स का कोई लॉस नहीं है। And that is when we decided to give a chance to business. Luckily six months मतलब सितंबर से March we didn't pay her rent and I think it's a big मतलब उनकी साइड से इट्स अ बिग हार्ट कि उन्होंने एक स्टेप दिया कि यार चलो I am giving you my property. चालीस पचास हज़ार की प्रॉपर्टी किसी को फ्री में देना कोई किसी के लिए नहीं कर, अनजान लोगों के लिए। उस दिन से पहले हम शिल्पा बहन को जानते भी नहीं थे, but she came in support कि मैं इस आइडिया को सपोर्ट करना चाहती हूँ, मैं खुद चाहती हूँ फार्मर्स थोड़े अपलिफ्ट हो और अच्छा खाना लोगों को मिले। सिक्स मंथ्स हमने वहाँ से शुरू किया और उसके बाद से भी नेवर लुक बैक। मतलब कोविड आया, कोविड में हमारा बिजनेस फोर एक्स हो गया उसी प्रॉपर्टी से। अहमदाबाद में हमारा मैंगो इतना पॉपुलर है, आईपीएल टीम्स तक हमारा मैंगो जाता है, और कोविड हुआ तब मैंगो सीजन था। लिटरली सात दिन का वेटिंग था अगर आपको हमारा आम चाहिए तो। आप आज पेमेंट करेंगे, सेवन डेज बाद farmse का आम आपको मिलेगा।
सो हमने तीन सक्सेस स्टोरी आपकी सुनी, बड़ी you know enriching stories हैं, बड़ी interesting and I think viewers will really enjoy that. कुछ खट्टे एक्सपीरियंस भी तो बताइए।
So, मतलब just finishing this off, so that is one experience that I say कि लोगों के सपोर्ट से आप कंसिस्टेंटली अगर एफर्ट लेके काम करते हैं तो वो बढ़ ही जाते हैं।
एक आपको लक फैक्टर भी आपका बहुत बढ़िया है, जिसकी आपने शुरुआत में बात की, शिल्पा जी ने आपको दिया, वो भी एक लक फैक्टर है।
वो भी एक लक फैक्टर था। एंड उसके बाद जब शिल्पा जी ने बोला कि मेरा ये प्रॉपर्टी है जो ऐलान के सामने है, लकीली मुझे याद था वैशाली ऐलान में काम करती है।
अच्छा, एक और लक,
हाँ, so the first call when Shilpa ji told के ऐलान के सामने, I call Vaishali, मैंने कहा तुम्हारे सामने कौन सा प्रॉपर्टी है जो खाली पड़ा है बहुत टाइम से, and it was literally from her store she click the picture कि ये प्रॉपर्टी है।
And it was on the ground floor, I can just see कि हाँ यही प्रॉपर्टी है, यही विंडो है, जो विंडो दिख रहा है वो वही प्रॉपर्टी की बात कर रहा है।
ये विंडो खोल के खड़े रहते होंगे।
<laughs> वो प्रॉपर्टी भी सबसे पहले मैंने ही देखी थी, वो पूरे खंडर जैसी थी, पूरा कचरा पड़ा था उसके अंदर। मैंने बोला यार ये क्या प्रॉपर्टी तुम बोल रहे हो कि यहाँ पे काम करना है, बहुत ही गंदी सी है, इसमें तो नहीं हो पाएगा। फिर भी लक अच्छा था, वहाँ पे चालू हो गया। और अभी
वैशाली एंड यश, लक ने आपको एक्सपोनेंशियल बेनिफिट्स दिए हैं।
बहुत बहुत लाइफ टाइम, मतलब मेरे को तो लगने बहुत इनफैक्ट
नहीं नहीं, ऑफिस बोथ ऑफ यू
एंड आप जैसे यश ने बताया कि राज को मतलब सितंबर ने चालू किया, उनका एंगेजमेंट हुआ ही था, उसके बाद उसके पापा को अटैक आ गया, तो उसको शिफ्ट होना पड़ा पाली में बिकॉज वो एक ही सन है। एंड उस यश अकेले थे, उसके पास काम का वर्कलोड भी ज़्यादा था बिकॉज जस्ट स्टार्ट ही किया था। एंड लकीली मैं अहमदाबाद में थी और मेरे पास कोई काम नहीं था, तो मैं भी उसको हेल्प करती थी। एंड देन लाइक वो, वो भी एक अलग फैक्टर है कि उसको ऐसा पार्टनर मिला जो उसके साथ में अभी भी काम कर रहा है और लाइफ टाइम भी काम करता रहे।
और सुनता है।
हाँ, सुनना ही पड़ेगा।
<laughs>
Do we have a option?
<laughs> चलिए यश आगे चलते हैं और कुछ अच्छी खट्टी मीठी कहानियाँ।
एक और कहानी जो uh, खट्टी मीठी कहानी में I think one big factor which she mentioned is friendship. हमारे farmse का बेस फ्रेंडशिप है and when you work with friends there are always instances जब कुछ चीज़ें आप, क्योंकि आप सामने वाले को इतना क्लोजली जानते हो तो it is not always easy, मतलब friends in business is never एक ईजी अंडरस्टैंडिंग नहीं है। अपन का, काफ़ी सारे लोग देखेंगे जो फ्रेंड्स बिजनेस शुरू करते हैं बट आगे तक कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। सो दैट इंस्टेंस, मतलब मेरे और राज की रिलेशनशिप का लो वाज सितंबर 19 when Raj had to move back, I stayed here alone. हमारे प्लान्स कुछ और थे but you know things never go as it is plan. But good part about is वो थोड़े टाइम हमने सस्टेन किया एंड बिकॉज हम वो लो पार्ट में सस्टेन कर पाए, we are the strongest friends for life. मतलब अब ऐसा कोई लाइफ में इंस्टेंस नहीं है जहाँ पे मुझे लगे कि राज मेरे साथ खड़ा नहीं होगा या वैशाली मेरे साथ खड़ी नहीं होगी। सो, मुझे लगता है lows in business are part of the business, but उस लोज में जो आपके साथ में खड़े हैं और वो आपने सस्टेन कर लिया तो वो बॉन्ड्स लाइफ टाइम के लिए आपके सीज हो जाएँगे, वो कॉन्क्रीट हो जाते हैं। एंड दैट इज व्हाट, मतलब वो सितंबर 19 शायद मेरे और राज के लिए वो 3-4 महीने सबसे हार्ड थे in terms of our friendship. But आज अगर मैं देखूँ या आज अगर राज देखे तो we never look back to what has happened, but what we are right now is first call उसकी लाइफ में कुछ होता है तो इट इज़ मी, एंड मेरी लाइफ में कुछ होता है तो it is him. So I think sustaining friends is a good part in business. अगर आप अंडरस्टैंडिंग कर सको और सस्टेन कर सको तो नथिंग लाइक इट।
चलिए बढ़िया है Yash and Vaishali, it is really quite and encouraging thought that you are giving to viewers कि फ्रेंड्स, वाइफ सब एक साथ बिजनेस में। अच्छा, before we go to your business model या बिजनेस प्रोसेसेस के बारे में जानें, आप लोग तीनों ने अपने अपने एरियाज को सिलेक्ट करके रखा होगा कि this is my zone of working, this is my zone of working, you know, तो क्या है आप लोगों के अलग अलग zones of operations?
So basically I look for the manufacturing, जैसे कि मेरे को और मेरी भाभी है जिसको ऑलरेडी टेन इयर्स का कुकिंग में एक्सपीरियंस है, तो हम लोग को ऐसा शौक है कुछ ना कुछ बनाते रहने का, कुछ ट्राई करते रहने का। सो, हम लोग सारे मिक्सचर्स एक बार खुद से ट्राई करते हैं, एरर्स मिक्स मैच कुछ ना कुछ ऊपर नीचे होता रहता है, बिकॉज ऑफकोर्स पहली टाइम में, फर्स्ट टाइम में इट्स नॉट परफेक्ट। तो हमने धीरे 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 बनाना चालू किया, दो तीन mukhwas से चालू किया। जैसे राज की मम तो बनाते ही थे, उसके बाद हमने भी सोचा कुछ तो ट्राई करते हैं।
Mukhwas is mouth freshener.
माउथ फ्रेशनर, हाँ, kind of a mouth freshener, but ours is not a सुपारी वाला और सौंफ वाला माउथ फ्रेशनर।
Kind of mouth freshener, healthy mouth, चलिए आप हाँ हेल्दी माउथ फ्रेशनर कह लीजिए,
हाँ, सो हम लोग का जो सौंफ वाला तो है ही नहीं बिल्कुल भी।
हाँ,
इंडस्ट्री का कुछ नाम तो दीजिए, but say healthy gift
It's mouth freshener mukhwas, healthy, no sugar, no added sugar mukhwas we can say.
या हेल्दी और या organic माउथ फ्रेशनर, जो भी whatever you can say.
So I look for the manufacturing.
But you start owning the industry. The whole idea that I am asking you this question is कि आप उस इंडस्ट्री को ओन कर लीजिए,
ओन करनी है।
Right.
इसलिए मैं बोल रहा हूँ। चलिए कम ऑन,
So हम लोग धीरे-धीरे रेसिपीज कुछ ना कुछ ट्राई करते रहते हैं। हम लोग को बनाते बनाते ऑलमोस्ट हमने 5 से 10 मुखवास बना लिए हैं और उसमें हम फंक्शनलिटी मुखवास बनाते हैं, जैसे कि एसिडिटी का प्रॉब्लम है तो उसके लिए, या फिर डाइजेशन का प्रॉब्लम होता है खाने के लिए तो उसमें भी ठीक है।
तो हम रेसिपीज और वैरायटीज में बाद में जाएँ, पहले अपना रोल बताइए।
So I look for the manufacturing जो हम लोग ट्रायल एरर्स करते हैं, then I look for the sales also, and then हम लोग, um, we can say marketing online channels जैसे गूगल एड्स हो गया या फिर फेसबुक इंस्टाग्राम एड्स हो गया, डिजिटल मार्केटिंग एंड हम देखते हैं।
सो डिजिटल आप देखती हैं, आप देखती हैं,
CRM.
CRM also I look
ठीक है। What about you Yash,
So, uh, off as he said, online marketing वो देखते हैं, ऑफलाइन मार्केटिंग मैं देखता हूँ पूरा। ओवरऑल सेल्स एंड स्ट्रैटेजी मैं देखता हूँ, एंड uh, बिकॉज मेरा फाइनेंस में बैकग्राउंड है तो फाइनेंस एंड अकाउंट्स मैं हैंडल करता हूँ। HR is one role that I look after, सारा हायरिंग मैं देखता हूँ और, uh, किन कब किस लोगों की कहाँ ज़रूरत है that I see. And, uh, the last one is overall management, मतलब कहीं पे भी कुछ भी रुकता है या कुछ अटक जाता है तो वो ओवरऑल मैनेजमेंट मैं देखता हूँ।
and what about Raj?
Raj looks after overall strategy. हम कुछ भी कंपनी में नया करने का सोच रहे हैं, कुछ नया
So is more into strategy, think tank.
strategy, या या या
अच्छा, so Raj is basically think tank.
Think tank. And because सितंबर में जब वो वापस गए तो उनका वहाँ पे फुल टाइम डिमांड था, तो he is not full time into the business, so वो अपना पार्ट टाइम इन्वॉल्व करते हैं जब वो अहमदाबाद आ सकते हैं, because Pali and Ahmedabad is very close. He comes for strategic and then of course कभी भी हेल्प होती है तो he comes, uh, whenever in need.
And आज कम्युनिकेशन तो बड़ा इजी हो गया है, so you can always connect over phone,
phone
Yeah, yeah,
internet या
या या आफ्टर कोविड तो इजी, ज़्यादा इजी हो गया बिकॉज सब कुछ ऑनलाइन होना चालू हो गया।
we speak every day.
जी या ठीक है। तो अब अपना बिजनेस मॉडल बताइए।
So farmse is basically a clean, healthy mukhwas brand, as I said. So we are an offline store in Ahmedabad. Uh, Gulbai Tekra पे हमारा फर्स्ट स्टोर है जो शिल्पा बहन की कृपा से शुरू किया था हमने, and that is our flagship store. And, uh, correct, we are an omni-channel brand with, uh, this flagship store, and we deliver pan-India through our website, which is a D2C website. We are coming on marketplaces. So we are the next, uh, 1 year target is coming aggressively online, uh, on marketplaces, Amazon, Flipkart, uh, and all those places. So the model is simple. We identify, uh, mixtures with, so India में अभी भी जो सामान बिकता है वो टेस्ट से बिकता है. First it has to be taste. सारे हमारे मुखवास आर यूनिक टेस्ट.
मतलब it is favourites of people के उसको बच्चे भी खा सकते हैं, बड़े भी खा सकते हैं, बूढ़े भी खा सकते हैं। टेस्ट खा के उनको कभी ऐसा नहीं लगेगा यार ये हेल्दी है तो ये कड़वा होगा या ये ऐसा होगा। टेस्ट इज़ फॉरमोस्ट. हमारा कोई भी फॉर्मुलेशन टेस्ट के बिना आगे ही नहीं बढ़ पाता है, क्योंकि राज का टेस्ट बहुत स्ट्रांग है तो वो आगे बढ़ने ही नहीं देता है कि इसमें टेस्ट में अभी भी कुछ कम है। सो टेस्ट, तो हम लोग टेस्ट के साथ फिर हेल्थ वाली चीज़ें, जैसे अभी हम अमरांत के साथ काम कर रहे हैं, राजगरा अभी लेटली बहुत पॉपुलर हो गया है, सो उसके साथ हम क्या क्यूरेट कर सकते हैं जो लोग डेली अपने आप अपनी ऑफिस टेबल पे रख के खा सके वो। So the model is simple, we want to be D to C brand for mukhwas and we do multiple channels of business. जैसे retail is one, corporate gifting is a big channel. So अभी लोग मिठाई, ड्राई फ्रूट, फेस्टिवल सीजन आ रहा है तो सब बोर हो गए हैं। अभी ड्राई फ्रूट आता है तो लोग पास करते हैं, मिठाई आता है तो एक से दूसरा पास करता है। हमारे जो मुखवास है वो एक अच्छा फील है, मतलब it is mixtures of dry fruits, nuts and unique है। तो लोग अब उनको रिप्लेस करने लग गए हैं अपने नॉर्मल मिठाई से और ड्राई फ्रूट से। So that is a big channel for us, क्योंकि दिवाली में एंड क्योंकि हम यंग हैं, वेल ट्रैवल्ड हैं, हमारा packaging also is very sustainable, एकदम कम waste, low plastic, highly sustainable, raw, एकदम रीयूजेबल समथिंग दैट ऐसा नहीं कि हम प्लास्टिक में ऐसे ही पैक करके हम कुछ या तो वुडन ट्रे या कुछ जो वापस इंसान यूज़ कर सके अपने घर पे, उससे
रीयूजेबल।
रीयूजेबल पैकेजिंग है।
रीयूजेबल पैकेजिंग है and looks classy, minimalistic and classy. So हमारे hampers is a great show throughout the season. So our channels are D to C and corporate gifting currently and in pan India से हम वेबसाइट से करते हैं।
ओके फाइन। तो क्या पोटेंशियल है इस इंडस्ट्री का?
Globally mukhwas is more than a ten billion dollar industry.
अच्छा, such a massive.
हाँ, and it is such a massive industry and potential आप देखें तो अभी भी अगर आप डीमार्ट में जाएंगे या रिलायंस में जाएंगे आपको मुखवास ट्रांसपेरेंट पाउचेज में मिलेंगे।
जी हाँ बिल्कुल।
There is no, as she said, कि ब्रांड नहीं मिलेगा आपको मुखवास में।
नहीं, मुझे शर्म आती है किसी को देते हुए।
करेक्ट.
उस पे उसमें क्या लिखा है, क्या अंदर है, कोई डिटेल्स नहीं है उसके अंदर। उसके अंदर सौंफ है, सुपारी है, कितना शक्कर है, वी नेवर नो।
कई बार लिखा होता है बट वो ठीक है, हाँ बस।
अपन तो खोला खाया, That's it.
So it the market is very unorganised. दो ये अनऑर्गेनाइज रहेगा, बट हम चाहते हैं कि एटलीस्ट कोई अकाउंटेबिलिटी हो कि लोगों को पता हो कि आप क्या खा रहे हो, उसमें इंग्रेडिएंट्स क्या। हम नहीं कह रहे कि हम हेल्दीएस्ट ऑफ द मुखवास है, नेचुरल शुगर फिर भी मुखवास में होता है हमारे उसमें, बट द आइडिया इज कि आप जो खा रहे हो उसको हम बेस्ट किस तरीके से कर सके या उसको सेवेंटी एट्टी परसेंट जितना क्लीन कर सके, that is the idea. So आप डीमार्ट में जाएंगे अभी भी वो अनऑर्गेनाइज पैकेट्स मिलते हैं जिसका कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, और मार्केट में अब लोगों को
सो व्हेन यू से अकाउंटेबिलिटी, इसका मतलब क्या? लोगों को मुझे इंटरेस्ट है जानने में।
नो,
जैसे हम वो ग्रीन सौंफ खाते हैं हर होटल के बाद हम, हाँ, so it is more than fifty sixty percent sugar, less than thirty percent सौंफ, और हम उसको खाते हैं सौंफ समझ के कि ये सौंफ है, हमारे लिए कुछ अच्छा करेगी।
जी।
So accountability in the terms कि वो किस तरीके से बन रही है, उसमें जो कलर्स यूज हो रहे हैं, मतलब डब्ल्यू एच ओ ने रिसेंट रिपोर्ट में बोला कि इंडियन mukhwas एंड सुपारी market this is cancerogenic, मतलब हमको कैंसर कॉजिंग मटीरियल्स इसमें मिलते हैं। बट इंडिया है तो चीज़ें चल रही हैं, हम वो चल रही वाले एटीट्यूड में नहीं है। वी वांट टू, हम थॉटफुल होना चाहते हैं, जो एक इंग्रेडिएंट जा रहा है इसमें, इधर वो ह्यूमन बॉडी को कोई तरीके से हार्म ना करे या किड्स को भी हार्म ना करे, कोई आर्टिफिशियल कलर्स ना हो, कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर्स ना हो, और वो आपको टेस्ट को अपील करके कैसा एक अच्छा फील दे कि हाँ यार मैंने मुखवास खाया, कुछ गलत नहीं खाया, मैंने बच्चे को भी दे दिया है तो ये कोई गलत इंग्रेडिएंट मैं नहीं दे रहा।
सो एनी लैब सर्टिफिकेशन आप प्रोवाइड करते हैं, क्या करते हैं, like you know just to win the hearts of people and minds of people?
We do have like a reports, nutrition reports है, उसमें कितना शुगर है, कितना क्या, अ, प्रोटीन है, वो सारी रिपोर्ट्स भी रहते हैं। इनफैक्ट बच्चे को हम लोग, अगर आपको भी पता होगा, बच्चे को अभी भी आदत हुई कि वो, अ, टिश्यू पेपर में सौंफ भर भर के घर ले जाने का, मम्मी लोग भी मना नहीं करते बिकॉज वो खुद खाते हैं। अभी उनको नहीं पता है कि आपका जो बच्चा खा रहा है वो that is not good for health, because मैं कितना कलर है, कितना शक्कर है। वहीं अगर हम लोग का farmse का mukhwas हो तो उसके अंदर बादाम है, ड्राई फ्रूट्स है, बेरीज है, सीड्स है, वो बॉडी के लिए भी अच्छा और टेस्ट वाइज भी अच्छा और बेटर देन दैट सौंफ या बिस्किट या chocolate. So why not farmse जो हम लोग एवरीवेयर हम लोग को इंडिया में हर कोने में पहुंचाना है।
हम्म। और इंडिया, इंडिया में कितना बड़ा मार्केट है ये?
So as I was saying, globally ये मोर देन 10 बिलियन है। इंडिया uh, में रिपोर्ट्स प्रॉपर नहीं है, but we estimate that it is a more than 20,000 crore का मार्केट इन इंडिया। सो 20,000 करोड़ की industry which is unorganised is a very big market for us. और, uh, हमको लगता है कि mukhwas इंडिया का इन्वेंशन है। सो, अगर कुछ mukhwas में नया और, uh, रिवॉल्यूशनरी आ रहा है तो वो इंडिया से आना चाहिए। So that is why we want के जैसे हम राजस्थान और गुजरात वाले बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं और mukhwas इन जनरल हमारे कल्चर में ज़्यादा खाया जाता है, हम लोगों ने अक्रॉस इंडिया ये आदत स्प्रेड की है। एंड mukhwas एक इंडियन हैबिट है मिठाई की तरह जो यूनिक टू इंडिया है। बट अब वर्ल्ड जानता है कि mukhwas is a Indian palate का आइटम, बट वो ट्रेल मिक्सर के नाम से उसको खाता है। सो आर प्लान इज कि इंडिया से एक ग्लोबल ब्रांड ऐसा बने जो क्लीन mukhwas क्लेम करे और लोगों को लगे कि हाँ इसको खाने में it is healthy, it is very good and it is in the current times. Current times के seeds, sunflower seeds, pumpkin seeds, modern herbs, modern powders, मुलेठी जैसे हम अभी यूज़ कर रहे हैं, अर्जुन छाल के साथ हम काम करने का कोशिश कर रहे हैं। सो, ऐसी मॉडर्न और इंडियन आयुर्वेदिक सिस्टम्स को मर्ज करके बेस्ट इन टेस्ट क्या डिवाइस कर सकते हैं, वो हमारा बिजनेस।
ओके, आप लोग काफ़ी यंग हैं, आपने ये बड़ा अच्छा बिजनेस भी स्टार्ट किया है। You know what would you suggest to viewers के एक बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए क्या हार्ड, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है?
ऑफ कोर्स एक स्ट्रॉन्ग आइडिया होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग आइडिया के पीछे आप जो चालू कर रहे हैं उसमें आपको कितना नॉलेज है, आप उसको कहाँ तक पहुँचा सकते हो, आपका विजन क्या है उसको पहुँचाने का। नॉर्मल बिजनेस हर कोई क-, चालू कर देगा, जो कर रहे हैं घर वाले वो भी हर कोई चालू सीख के कर ही लेगा, बट खुद में कितना पावर है, खुद में कितना एंथुजियाज्म है कि आप कहीं कुछ न-, नया लेवल पे पहुँचा सकते हो। आज आप लोग शार्क टैंक देख सकते हैं, अपन ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि लोग क्या-क्या बिजनेस कर रहे हैं, और आज वो भी काफी सक्सेस है, बिना पढ़े भी वो लोग काफी कुछ अर्न कर रहे हैं जो अपन भी नहीं करते होंगे आज की आज की लाइफस्टाइल में।
जी।
So adding to her, other than strong idea, I feel, uh, अभी काफ़ी सारे लोग प्लानिंग में काफ़ी टाइम निकालते हैं कि ये आइडिया है, दस महीने इस पे ब्रेनस्टॉर्म करें। हमको लगता है एक इनिशियल लेवल ऑफ प्लानिंग, आप एक चार्ट पेपर पे या एक पीपीटी में क्लियर कर लो क्या मेरा ये विजन है, मेरा ये टारगेट ऑडियंस है, विच वुड नॉट टेक, अगर आपके पास क्लियर आइडिया है तो उस, उस चीज़ को बीस दिन से, अ, एक महीने से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। And once that is through कि आपका ये विजन है, आप ये करना चाहते हैं, यू स्टार्ट इट ऑफ. क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें पेपर पे अलग होती है और जब आप उसको एग्जीक्यूट करने, जब कहते हैं ना कि आप पूल में कूद जाइए, तो जब आप पूल में कूदेंगे तो काफ़ी डिफरेंट पिक्चर आपको मिलेगा। So once you start executing आपको लग, पता चल जाएगा कि आपका आइडिया जो आप सोच रहे हैं उसको मार्केट कैसे परस्यू कर रहा है। सो, um, मुझे लगता है स्ट्रॉन्ग आइडिया के साथ इमीडिएट, uh, मतलब not immediate but at least short time planning करके आप उसको शुरू कर दीजिए। ओवर द टाइम आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि इसमें मैं क्या गलत कर रहा हूँ और मुझे क्या सही करने की जरूरत है।
एक्चुअली मेरा ये मानना है कि हर बिजनेसमैन अगर जब स्टार्ट करता है ना, कोई भी बिजनेस छोटा सा भी स्टार्ट करता है तो सेल्फ स्टार्ट होता है। हम इंतज़ार करते हैं कोई किक स्टार्ट करे, हमें कोई किक मारे और हम स्टार्ट हो। That is what basically makes a difference. आपको ये आइडिया आया और आपने स्टार्ट हो गए, ठीक है ना। सो, आपने एक्सपेरिमेंट किया।
Also practical knowledge is much more better than the theoretical knowledge.
जी
अगर आप चाहते हो कि आपको स्विमिंग सीखना है, तब आप पूल में नहीं कूदोगे तो स्विमिंग सीखोगे कैसे?
बिल्कुल सही है, बुक तो नहीं पढ़ा
दैट इज, हाँ, कोई ऐसा तो बोलेगा नहीं ऐसे ऐसे हाथ चलाना अपना आप आ जाएगा, आप जाओगे तभी आप हाथ चला पाओगे, तभी आप सीख पाओगे।
And a lot of people also look कि यार मेरे पास कुछ एक्सक्यूज ये होता है कि भाई मेरे पास को फाउंडर नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है। मुझे लगता है you take that plunge automatically. अब जैसे मेरे पास को फाउंडर था बट कुछ सर्कमस्टांसेस की वजह से Raj had to move back, तो I didn't take a plunge कि मैं वेट कर रहा था कि कोई को फाउंडर मिले, ऑटोमेटिकली हो गया, इट वाज नॉट प्लान्ड।
कोई फिल इन द गैप तो हो गया ना,
तो, uh, take the journey, you will ultimately find people who will share your vision and join the journey.
Correct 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 correct. ठीक है यश और वैशाली, आप बताइए strategies to sustain the business and then after grow the business. आप मार्केटिंग कर रही हैं तो थोड़ा आप बताइए, थोड़ा आप चिप इन करिए।
I think I think first is, uh, strategies. Any business requires petrol funds. तो अभी काफ़ी सारे लोग ऐसा करते हैं कि, अ, क्योंकि स्टार्टअप वर्ल्ड चल रहा है तो a lot of people end up, uh, uh, doing कि चलो भाई पैसा खर्च करो, ऑटोमेटिकली बिजनेस बिल्ड होगा। आई फील के फंडामेंटल्स आपके स्ट्रॉन्ग करने रहेंगे आपको सबसे पहले। आप ऐसा नहीं है कि डे वन से आप बर्न करना शुरू करेंगे और सब कुछ सही हो जाएगा।
So when you say fundamentals, what do you mean to say about that?
So when I say Fundamentals, your go to market strategy, या आप जैसे फॉर एग्जांपल हमने जब शुरू किया तो हमने सोचा हम बहुत सारे ऑफलाइन स्टोर्स करेंगे।
Define fundamentals.
हमने लेटर ऑन रियलाइज किया कि ऑफलाइन से बेटर ऑनलाइन करते हैं। ऑनलाइन में रियलाइज करेंगे कि जहाँ से रिस्पॉन्स आ रहा है वहाँ ऑफलाइन स्टोर करेंगे, रादर देन कि मैं बॉम्बे स्टोर डाल दूँ, दिल्ली स्टोर डाल दूँ। अगर मुझे कैलकाटा से ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है तो I put it in Calcutta. So हमारे फंडामेंटल्स हमने क्लियर कर लिए कि will be a aggressive online channel brand and depending on the online response we'll do a offline. So that is the core strategy and that is the fundamental, rather than कि भाई एक चलो स्टोर खोल के देखते हैं क्या होगा।
सो ये कितने समय तक आप इसी स्ट्रैटेजी पे रहोगे?
I think that is a clear strategy that we've drawn कि अभी online is a very, uh, set growing and settled thing, तो let us check the response online. इतना बड़ा मार्केट है, आप कहीं भी बिना केपेक्स किए आप स्टोर खोल सकते हैं ऑनलाइन। सो वो करके आप देखिए कि लोग कहाँ रिस्पॉन्स कर रहे हैं, उसके बेसिस पे आप आगे।
तो वो तो हो गया लोकल मार्केट, फिर ग्रोथ भी तो आपने लेनी है ना।
आई थिंक जैसे हमारे सेक्टर में जैसे मुखवास होता है, अगर हम लोग का ऐसा नहीं है कि मुखवास देखा और लोगों ने बाय कर लिया, I think taste is also matter. जब तक हम टेस्ट नहीं कराएँगे, फ्री टेस्टिंग, हर लोगों को आदत है कि पहले कुछ खाए, देखे, सोचेंगे, फिर खर्च, पैसा खर्चेंगे।
आप टेस्टर्स नहीं रखते?
हम टेस्टर रखते हैं, हम जरूर, आप नहीं भी आएँगे तो भी हम आपको टेस्ट करा देंगे, don't worry, will send you the samples.
तो हम आएँगे ना।
हमारे केस में जब तक आप ट्राई नहीं करोगे, I don't think so you will be able to buy, because of course आज हम लोग का नॉर्मल सौंफ वाला तो है नहीं कि अभी हाँ मीठा ही होगा, अच्छा ही होगा, ले लेते हैं। तो हम लोग, हम लोग के हमारे केस में हम लोग सैम्पलिंग काफी करते हैं और वही हमारा मेन बिजनेस है कि अगर एक इंसान ने वो खा लिया तो 110% वो हमसे बाय करेगा ही करेगा।
सैम्पलिंग is a
That's our uniqueness and I think ये स्ट्रेटेजी हमारी लाइफ टाइम तक चलती रहेगी, farmse अपना ग्रो हो ही जाएगा।
नहीं, ग्रोथ तो होगा डेफिनेटली, उसमें कोई दो राय नहीं है। ऑल आई एम आस्किंग इज कि और ग्रोथ के लिए और क्या सोच रहे हो आप लोग?
एक और यूनिक स्ट्रैटेजी जो हमको लगता है एंड विच इज जो हम यूज कर रहे हैं, that is corporate gifting as I mention. अब जैसे वैशाली सैम्पलिंग बोल रही हैं तो सैम्पलिंग दो तरीके से होती है, paid sampling and free sampling. So corporate gifting is another form of paid sampling. आपका एक साथ प्रोडक्ट 500, 1000, 2000 लोगों तक पहुंचता है एंड वो 2000 लोग प्रोडक्ट आपका ट्राई करते हैं और उसमें से काफ़ी सारे लोग आपके कंज्यूमर्स ऑटोमेटिकली बन जाते हैं।
ओकेजनल गिफ्टिंग के बारे में भी सोचिए आप। ओकेजन गिफ्टिंग जैसे यू नो हम रिटर्न गिफ्ट देते हैं,
We do that.
We do wedding hampers, या
जस्ट करते होंगे आप, जैसे वेडिंग के हो गए, बर्थडेज के हो गए।
जैसे वेडिंग के अभी रिसेंटली अहमदाबाद में, uh, she became a doctor, अभी जो रिजल्ट्स आए तो we did hampers for her के, uh, her father send it to all the doctors कि, uh, अभी मैं डॉक्टर्स को भेज रहा हूँ तो मैं कुछ अच्छा भेजना चाहता हूँ, मैं मिठाई और ड्राई फ्रूट नहीं भेजना चाहता हूँ।
वाह।
तो वी डू ओके, मतलब because we have a store people.
लेकिन आप व्हेन यू से ना वी डू, थोड़ा उसमें दम डालिए।
Okay, so corporate gifting, occasional gifting and event gifting is our big, uh, channel that we do and we want to grow in that. And second is, uh, the current strategy is coming aggressively online. So हम लोग अभी तक अमेजोन पे नहीं थे, हम लोग कल लाइव हुए हैं अमेजोन पे।
सो, uh, हमको लगता है कि ऑनलाइन ह्यूज पोटेंशियल है क्योंकि हमारा प्रोडक्ट स्ट्रॉन्ग है एंड ऑटोमेटिकली जब लोग एक दूसरे के रिव्यूज़ देखते हैं और uh, उनको पता चलता है कि प्रोडक्ट कॉम्पिटिटिवली प्राइस्ड है। सो, एक और चीज़ कि जो मुखवास हमारा प्राइसिंग है, मुखवास जनरली हम हमारी आदत है सौ से दो सौ के बीच में हम वो प्लास्टिक का बॉटल बाय करते हैं एंड लकीली हमारा मुखवास नो शुगर होते हुए भी वही प्राइस है, full of nuts, dry fruits and seeds होते हुए भी in that range it is priced. तो it is easy for people to pick up. And हमने कंपेयर किया, we are very fairly priced, तो it is easy for people के ओके लोग दूसरी ब्रांड्स का जो डेढ़ सौ, एक सौ साठ का पिक करते हैं, they end up picking farmse का mukhwas and then it is good in taste, unique in taste, तो they end up repeating the taste. So our strategy is keep the mukhwas is affordable, don't make it a premium mukhwas, but make it reach more and more people. Automatically people will util-, realize कि यार ये बेटर प्रोडक्ट है जो मैं खा रहा हूँ and start using it.
ठीक है, हम कुछ ना चार, चार एक सॉफ्टवेयर के बारे में ही बात करेंगे, not that software but basically business related software. तो मुझे बताइए कि प्रैक्टिसिंग कोर वैल्यूज़ कितना इंपॉर्टेंट है आप, आपके लिए as a young entrepreneurs.
I think core values, uh, नहीं ध्यान रखोगे आप बिजनेस में तो बहुत डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। सो फोकस और practicing core values is a very important thing. जैसे it was not on day one के हमने रियलाइज़ किया कि हम मुखवास पे फोकस करना चाहते हैं। ओवर द टाइम हमने रियलाइज़ किया कि यार हमारा कोर वैल्यू क्या है, हमारा पर्पस क्या है शुरू करने का। हमारा पर्पस है लोगों तक अच्छा खाना पहुंचाना, लोगों के पैलेट में जो गंदा है उसको क्या हम बेटर दे सकते हैं। हमने रियलाइज़ किया कि एक फोकस्ड कैटेगरी पे लेके चलते हैं, सब लोग सारी चीज़ें करना चाहें वो पॉसिबल नहीं है। हमारा स्पेशलिटी या हमारा स्ट्रेंथ क्या है, मुखवास जो हम स्टार्टिंग से कर रहे हैं और वो यूनिक है, वो लोग वापस लेने के लिए आते हैं हमारे पास में। So why not make it a strength and उस कैटेगरी को एक फोकस बना के उस गोल को क्लियर कर लो कि यार मुखवास इंडस्ट्री में ऐसा मिल रहा है और मैं उसको क्लीन कर दूंगा। ओवर द टाइम ऑटोमेटिकली आपको और अवेन्यूज मिलते रहेंगे और चांसेस मिलेंगे दूसरी चीज़ें भी करने का, पर एटलीस्ट एक फोकस रहेगा तो देन आपका कोर क्लियर है कि हाँ मुझे ये करना है, इस तरीके से करना है, एग्रेसिवली ऑनलाइन करना है, ऑफलाइन करना है, अ, उसके बाद में है, और, अ, इस तरीके से हमको जाना है मार्केट में। सो वो आपका क्लियर रहेगा तो it it will be very easy.
या वैशाली आपसे पूछना चाहेंगे माइंडसेट।
पेशेंट, बिकॉज पेशेंट नहीं होगा, पेशेंस नहीं होगा अपने में। जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल आपने मुझे बोला कि आपके मुखवास में आपने मुझे कोई भी कंप्लेन किया और मैं बोलती हूँ नहीं हमारा farmse का एकदम सही है, सही है, आप गलत हो, तो आई थिंक हम कभी लाइफ में बढ़ ही नहीं पाएंगे। इधर इज नेगेटिव और positive, take it as a feedback, try improving, and I think that's the main core business strategies to work on. I think ये अगर, अगर, अगर हम कस्टमर से आर्ग्यू ही करते रहेंगे तो हम कभी कस्टमर बना ही नहीं पाएंगे।
चलिए हम सेकंड एस्पेक्ट की ओर आते हैं, माइंडसेट।
How important is mindset in business?
So, uh, I think, uh, pos-, um, in terms of mindset, uh, again it is very linked to the जो आपने patience का बात किया, uh, patience and feedback हम लेते हैं तो it has, it is very important to keep a positive mindset. So, uh, a lot of people come to us say कि भाई, uh, हम कैसे मान लें ये ऐसा है, या हम कैसे मान लें आपका जेन्युइन है, या हम किस तरीके से, uh, समझ लें कि आप जो बोल रहे हैं वही आप कर रहे हैं। So we positively answer them कि सर ठीक है, आप एटलीस्ट ट्राई तो करके देखिए हमारा, uh, product and then you will realise the difference. So आपको बिजनेस करते वक्त you will meet all sorts of people. कुछ लोग कहेंगे यार इतने लोग मुखवास कर रहे हैं इतने सालों से, तुम कैसे उनको डिस्टर्ब कर लोगे, मुखवास तो लोग इंडिया में ऐसे ही खाने हैं, तुम कैसे नया कर लोगे। तो हमारा माइंडसेट हमने क्लियर रखा कि हमको ये करना है और ये चलेगा। So that mindset, and she said patience and perseverance के लेट्स स्टिक टू इट, ये चलेगा, ये करेंगे, and automatically people will also align with your vision कि हाँ ये लोग ये करना चाहते हैं और ये लोग इसी पे लगे हुए हैं। So let's, uh, stick to it. And I think a lot of people, जैसे I am a chartered accountant, she is done her luxury brand management, so lot of people come to us, यार यश क्या सीए छोड़ के, you know white collar job है, तुम ये छोड़ के क्या, uh, ये मुखवास का कर रहे हो और क्या इनकम होगा इसमें, तुम बॉम्बे में थे तो सीए करते बिग फोर से तो अच्छा, uh, पैकेज तुम्हारा होता। So again there comes the mindset. So हमारा माइंडसेट इज वेरी क्लियर कि हमको ये करना है, it will take time, patience जो इसने बोला वो लगेगा, but then ultimately we will reach, uh, success. या फिर हमारे लिए ये खुश है, डे एंड में जब हम घर पे आते हैं तो वी फील हैप्पी कि आज एटलीस्ट 5 नए कंज्यूमर्स बने और वो लोग हैप्पी है कि उनको एक नया प्रोडक्ट डिस्कवरी हुआ जो बेटर देन मार्केट है।
चलिए let's go to third pillar, mental energy.
I think customer हमारे लिए भगवान है, उन्होंने जो बोला वो सच ही है। तो एक उनसे भी खुशी मिलती है कि जब अगर वो कुछ पॉजिटिव भी बोले तो भी हमारे लिए अच्छा है, और कुछ नेगेटिव बोले तो भी हमारे लिए अच्छा है, क्योंकि हमको कुछ सीखने को मिल रहा है उससे। बिकॉज उसने बोला, आई थिंक हम दोनों तो पॉजिटिव ही बोलेंगे farmse के लिए, बिकॉज ये हमारा है। नेगेटिव भी हमको सुनना ज़रूरी है, अगर हम नेगेटिव सुनेंगे नहीं तो हम इम्प्रूव कैसे करेंगे।
Ji ji, bricks and brick bouquets and brickbats both are acceptable.
And mentally you have to be open to listen to customer. मतलब हम कई बार क-, कई बार कस्टमर को सोचते हैं कि ये ऐसे ही बोल रहा है या ये तो, अ, इन-, इंडिया में लोग ऐसे बोलते ही हैं।
डोंट बी रिजिड बेसिकली।
इट इज़ नेवर। कंज्यूमर्स भी आजकल काफ़ी थॉटफुल हैं, चीज़ें समझते हैं, तो आप ओपनली उनके फीडबैक को लो, जो इम्प्रूव कर सकते हो वो आप इम्प्रूव करो और, अ, उस माइंडसेट, अ, मेंटल, पीस के साथ रह लो कि हाँ कंज्यूमर ने अगर गलत बोल लिया कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको स्ट्रेस ना बना के उसको अपॉर्चुनिटी बना दो। जैसे एक कंज्यूमर हमारे पास आई थी कि, अ, यश, अ, मुझे, अ, अभी सब लोग बुके लेके जाते हैं, गोद भराई में मुझे कुछ लेके जाना है, तो व्हाट शुड आई टेक, कुछ ऐसा तुम दे सकते हो जो मदर्स टू बी मदर्स के लिए स्पेशल हो। और वहाँ हमारा मॉम स्पेशल बॉर्न हुआ। So we do a mom special mukhwas.
जैसे लोगों को अजमा और सुआ खाने का बोला जाता है आफ्टर प्रेगनेंसी, तो हम लोग ने एक ऐसे रॉ खाना it's very difficult for the people, तो हमने उसको एक आलमंड या फिर डेट्स के साथ में मिक्सचर बना दिया कि वो एज अ नॉर्मल ईट भी कर सके और वो उनके लिए बॉडी के लिए भी अच्छा है, प्लस उसके लिए टेस्ट भी काफ़ी अच्छा है, तो वो कंज्यूम भी हो रहा है और वो स्वीट टेस्टी फॉर्म में कंज्यूम हो रहा है उनके।
अगर वहीं एक मेंटल ब्लॉक बना देते हैं हम कि यार अब ये कस्टमर क्या नया मांग रहा है, हम कहाँ से ला के देंगे, तो शायद वो प्रोडक्ट नहीं डेवलप कर पाते या वो डिमांड ही हमको वो लाइन ही नहीं समझ में आती।
वो टेस्ट
बट हमने वो मेंटली अपनी टीम में भी इंस्टिल किया हो कि be mentally open and be patient with the consumer, जो वो कह रहे हैं अच्छे से सुनिए और ओपन रहिए फीडबैक को, तो ऑटोमेटिकली हम ग्रो करते रहेंगे इंप्रूवमेंट्स को।
और कंज्यूमर से ही आइडिया आता है काफ़ी कुछ।
And fourth pillar, very important, spirituality. How important is that in business?
I think, uh, जो हमने लक फैक्टर्स जो हमने, uh, डिस्कस किए, मतलब हमारे लिए a lot of people believe कि लक कुछ नहीं होता है, हार्ड वर्क ही होता है सब कुछ। हमको लगता है hard work combined with luck is what makes you successful. So spirituality मुझे लगता है एक वो एक फोर्स है जो ऑटोमेटिकली अगर आप डिसाइड कर ले तो कि मुझे ये करना है, और अगर वो विजन अच्छा है, उससे लोगों का उद्धार होता है या बेटर होता है, तो ऑटोमेटिकली एक फोर्स आपको, अ, मिलता है बैक एंड से। मतलब आप सोचिए ना, अ, वी नेवर मेट शिल्पा बहन, उनसे मिले भी तो हम सेकंड पर्सन से third person and third person से फोर्थ पर्सन के कॉन्टैक्ट से मिले। अगर उनका फर्स्ट स्टेटमेंट ये होता कि यश मैं ये रेंट लूँगी, तो शायद हमारा बिजनेस उधर ही बंद हो गया होता। सक्सेसफुली आज हमारा बिजनेस 10 लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करता है क्योंकि उनको सपोर्ट मिला, and as a win win उनका जो प्रॉपर्टी था जो 5 इयर्स से बंद था, उससे उनका अब एक रिलेटिव रोज का इनकम शुरू हो गया। सो, वो एक फोर्स था स्पिरिचुअल जो हमको साथ में लेके आया। आज 3 इयर्स हो गए हैं उस बात को जब से when we officially started a rent agreement with her, which was 1 April 2020, huge Covid time. But Covid time में वो स्टोर से उनको रेंटल इनकम शुरू हुआ क्योंकि उन्होंने हम पे बेट लिया 6 मंथ्स के लिए, और हम ये बिजनेस आगे बढ़ा पाए क्योंकि उन्होंने हम पे बेट लिया और हम उन 10 लोगों को सपोर्ट कर पाए जो उनका पर्पस था कि यश तुम ग्राउंड लेवल लोगों को सपोर्ट करो। So that spiritual, uh, part is always there in the business. And I think, uh, हम दोनों का morning schedule is whenever we go to sleep or whenever we wake up in the morning, the first thing that we say is thank God for the new day that God gives us and for the whole day. जब हम सोचते हैं कि यार आज का दिन अच्छे से निकला, अच्छे से we were able to have food and अच्छे से we are having a good night sleep, and as morning we wake up एक नया दिन भगवान ने हमको देने को दिया। So gratitude is what we practice every day. And for me, I practice gratitude to her कि मेरे को, uh, you know, in, uh, in a form of friend and then wife and a business partner इनमें मिल पाया. And same way she must be thanking, I believe, of getting.
Of course काफ़ी मोटिवेशन है उसकी साइड से, because I was not like मुझे ये फूड में क्या लोगों से चिक चिक करो ये सब करो, धीरे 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 इसके मोटिवेशन से ही I think I am here today.
Ji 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 ji, very nice. चलिए बताइए, as promoter of farmse, vision for farmse.
So our vision is to make farmse a mukhwas brand globally. हर कोने में कोने में, हर छोटे से दुकान पे, किराना स्टोर में भी हमारा एक मुखवास मिले, पान के गल्ले में भी हमारा मुखवास मिले। रेदर देन वो सौंफ खाए बच्चे, हम चाहते हैं farmse का मुखवास खाए बच्चे।
सो, मतलब क्योंकि एज मैंने कहा कि मुखवास इंडियन इन्वेंशन है और उसको ग्लोबली नंबर वन ब्रांड बनाने में इंडिया को प्राउड होना चाहिए कि यार हमारे यहाँ का इन्वेंशन कोई और कैसे ले जाए। So and, uh, the good part is mukhwas ऐसा नहीं है कि इंडिया में खाया जाता है। You go to Dubai, UAE, you go and other than these countries Indian सब जगह हैं। N R Is and P I O community हमारी साढ़े तीन करोड़ की है। आपको मतलब पटेल स्टोर्स यूएस में इंडियंस की वजह से चल रहा है, यूरोप में इतने स्टोर्स खुल गए हैं। सो, हमारा प्रोडक्ट वी फील के as a mukhwas in India, as a trail mixer across the globe. आप, अ, यूरोप में बैठे हैं अपनी ऑफिस पे और आपको लग रहा है यार तीन चार बजे वाला भूख लग रहा है, मैं क्या खाऊं, तो आप हमारा राजगरा एंड, अ, अमरांत बेरीज मिक्स आप कभी भी खा सकते हैं। इट इज़ नॉट नेसेसरी कि आपको वो मुखवास की तरह खाने के बाद एक चम्मच ही खाना है। सो ग्लोबली एक वो ब्रांड बनाना जो मुखवास वाले सेगमेंट को भी क्रिएटर करे, जो आफ्टर मील रिफ्रेशिंग रहे आपके लिए, एज वेल एज आपकी मंचिंग को भी सॉल्व कर दे, वो हमारा पर्पस है। सो आई थिंक because
और बॉडी के लिए हेल्थी तो है नहीं।
जैसे कि लोग जर्दा खाते तो आई थिंक ये इसका सब्सटीट्यूट काफ़ी अच्छा है, लोगों को हार्म भी ना करे और लोगों के लिए बेनिफिट भी हो। पान के गल्ले में होगा तो वो सोचेगा यार ट्राई तो करता है, क्या पता वो उनके लिए सब्सटीट्यूट बन जाए फॉर लाइफ टाइम।
हम्म। तो आप लोग ये छोटे छोटे पाउचेस में भी सोच रहे हो where you can give it to small small shops?
हाँ, we are like we are coming with the sachets. या आई थिंक वो एक इजी होता है लोगों को खाया, इजी टू कैरी ऑल्सो।
Sachets, जी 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 जी, या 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 या, राइट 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 राइट।
या
चलिए अब आप उस जोन में आते हैं जहाँ जहाँ मैंने आपको टोका था वैरायटीज़ और रेसिपीज़ के बारे में। Now you can talk as much as you want.
right.
We would like to know how many varieties do you have, you know, segment wise आप बताइए, यू नो, रेसिपीज़ के बारे में कुछ बताइए हमारे व्यूअर्स को।
so हम right. सो हम लोग के
एक दो रेसिपीज़ वैसे ही बता दीजिए।
<laughs> सो अराउंड अभी हमारी नौ से दस वेराइटीज़ है, जिसमें हम लोग हमेशा हर कुछ ट्राई एंड एरर से ही हम लोग पहुँच पाए। हमने जो भी कुछ ट्राई किया है उसको हम लोग को बनाते बनाते चार पाँच महीने लग ही जाते हैं, बिकॉज ऑफकोर्स पहले टाइम में वो परफेक्ट कभी नहीं बन सकता है, कुछ ना कुछ कम होगा, कुछ ना कुछ ज़्यादा होगा। तो मैं, मेरी भाभी हु इज़ लाइक, उनको कुकिंग का काफ़ी एक्सपीरियंस है, तो हम लोग कुछ ना कुछ नया ट्राई करते रहते हैं। आफ्टर लाइक कोविड का टाइम था, सब लोग घर पे फ्री थे, हर किसी की आदत बन गई कि वो लोग घर से शेफ बन, कितने लोग ऐसे हो गए कि कोविड के बाद होम शेफ चालू हो गए। तो हम भी वही कुछ ना कुछ ट्राई करते रहते थे, कुछ ना कुछ बनाते रहते थे। धीरे धीरे हमने काफ़ी नौ दस रेसिपीज़ कर दी। अभी हमारी कुछ रेसिपीज़ में फंक्शनैलिटी रेसिपीज़ भी है, जैसे कि कोई एसिडिटी का प्रॉब्लम है तो उसमें जैसे अनार का पाउडर है, कोकोनट का पाउडर है, सेसमे सीड्स है, तो उसका एक मिक्सचर बन गया जो गुड फॉर एसिडिटी है। अगर आपने कुछ हैवी ऑयली खा लिया है तो उस, वो उसको सटल कर देता है। देन डाइजेशन के लिए भी काफ़ी चीज़ है, सीड्स का मिक्सचर्स है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि seeds, raw seeds is very good for health, very good for protein, उससे काफ़ी प्रोटीन मिलता है। तो हमने उसको ये कंबाइन करके डिफरेंट डिफरेंट सीड्स का मिक्सचर बना दिया है।
देन हम लोग के पास बेरीज का है, जैसे कॉर्नफ्लेक्स लोग दूध में खाते हैं तो उसको हमने बेरीज में मिक्स कर दिया है, आप उसको दूध में खा लो या फिर स्मूदीज में मिक्स कर लो। हमने वो एक नया चालू किया है। And then Currently we have around 9 to 10 and like हम लोग और भी वर्क कर रहे हैं नई नई वेराइटीज में अभी हम या।
So how many varieties are there in all?
So our total SKUs in mukhwas is 9 to 10, but हम मुखवास के कॉम्प्लीमेंटिंग प्रोडक्ट्स जैसे गुड़ पाउडर है। अभी गुड़ पाउडर गुजरात और राजस्थान में कई लोग मुखवास की तरह खाते हैं, आफ्टर द मील हम गुड़ खाते हैं। तो गुड़ पाउडर, हनी एंड क्योंकि हम फार्म से स्टार्टिंग से काम कर रहे हैं तो ghee has been part of our SKU since in start.
अच्छा।
सो हमारा घी का farm is 28 kilometres from here and हम रेगुलरली फार्म पे फार्म से करते हैं, क्योंकि uh, लोगों को लगता है कि फार्म से आ रहा है तो किस फार्म से ये जेन्युइन आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो भी एक क्वेश्चन कई बार रहता है। And this was the closest farm, again started by a engineer, very passionate कि मुझे लोगों को अच्छा खिलाना है। तो other than these 10 SKUs we have 15 other SKUs which are complementing to mukhwas. जैसे हम बेरीज में रखते हैं तो काफ़ी लोगों को हमारी बेरीज पसंद है, तो we also keep cranberry as a SKU. So वैसे करके there are total 25-30 SKUs and उन, uh, उन 30 SKUs में 5 SKUs हमारे हैम्पर्स के भी हैं। सो, आपको ऐसा है कि भाई मुझे हज़ार रुपये का कहीं भी जा रहा हूँ कुछ इमीडिएटली देना है, तो we have a combo of 6 mukhwases that you can just take and carry it instead of.
अच्छा, ओके, वेरी नाइस। आपके बिजनेस मॉडल में कुछ इनोवेटिव है?
I think the inno our number one innovation is sugar free mukhwas.
Okay.
Uh, अभी जितना भी मुखवास आपको मार्केट में मिलेगा, जहाँ भी आप चले जाएंगे, it is full of white sugar, refined sugar and flavours. हमारे मुखवास में आपको कोई तरह का फ्लेवर नहीं मिलेगा, शुगर नहीं मिलेगा। So tasty, sugar free and no flavour mukhwas is our USP. And the second USP जो फंक्शनैलिटी बेस्ड हम लोगों ने शुरू किए। अभी कोई भी आपको मुखवास ऐसा लगेगा कि वो एक इंडियन हैबिट है इसके लिए खाना है, जर्दा एक हैबिट है इसके लिए खाना है। लोग कहते हैं कि मुझे मुंह में मसाला चाहिए इसके लिए मैं जर्दा खाता हूँ। हम लोग वो फंक्शनैलिटी बेस्ड इसके लिए ला रहे हैं कि आप मुखवास खा रहे हैं तो आपको लगेगा अच्छा मेरे को हेयर फॉल का प्रॉब्लम है और इसमें आंवला ज़्यादा है तो मैं यार ये मुखवास रखती हूँ। मुझे पीसीओएस का प्रॉब्लम है और इसमें क्रैनबेरी ज़्यादा है तो मैं क्रैनबेरी वाला मुखवास रखती हूँ। तो हम लोग one of the first brands रहेंगे जो बेनिफिट्स के साथ मुखवास सेल करेंगे कि आपको ये क्योंकि मॉडर्न प्रॉब्लम हमारी अर्बन लाइफस्टाइल में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं हम लोगों को, एसिडिटी, ओबेसिटी, ये वो। हम चाह हम कोई मेडिकल सॉल्यूशन नहीं प्रोवाइड कर रहे कि आप इस ये लीजिए और इससे ठीक हो जाएगा, बट उसको एक प्रिवेंटिव फॉर्म कर सकते हैं कि आप ये ज़्यादा खाएंगे तो आपको अगर ये प्रॉब्लम है तो वो कुछ एक्सटेंट तक उससे एड्रेस हो सकती है। वैसा इंडिया में अभी कोई भी नहीं कर रहा है।
सो प्रोडक्ट में तो आप डेफिनेटली इनोवेशन करते हैं, राइट ना? कोई ट्रांजैक्शनल इनोवेशन आपने कोई नई चीज़ ट्रांजैक्शनल लाए हैं जैसे वो, क्योंकि हर बिजनेसमैन जो प्रोडक्ट में होता है प्रोडक्ट की बात तो बहुत करता है।
सो, uh, सो एक्सपीरियंस जो हम प्रोवाइड करते हैं, सो ट्रांजैक्शनल जैसे अपन बात करें तो we started pay by waste with recycle dot green in Ahmedabad.
Sorry, what is that?
Pay by waste, waste.
Pay by waste, वो क्या है?
सो जैसे आप करेंसी में पे करते हैं कहीं भी जाते हैं, आप हमारे यहाँ पे वेस्ट से पे कर सकते हैं।
वो कैसे?
In fact so for example आपके घर पे न्यूज़पेपर बहुत सारे इकट्ठे हो गए हैं, तो हम उसको रद्दी वाले को सेल करते हैं और हम एनकैश करते हैं। farmse में आप वो रद्दी छोड़ सकते हैं जो वापस रिसाइकल में जाएगा, और वो रिसाइकल होने के बाद आप जो वैल्यू है उससे आप शॉप कर सकते हैं हमारे स्टोर पे।
So how do you decide the value for
So we have a fixed rate chart. We are also available on the recycle dot green का ऐप। सो there you, जैसे आपने farmse से mukhwas बाय किए, आपने दस पैकेट्स mukhwas के बाय कर लिए, अब वो mukhwas खत्म करने के बाद वो पैकेट्स पड़ा है, सो उन पैकेट्स को आप रिटर्न कर सकते हैं उस ऐप के through, and then you can buy farmse का प्रोडक्ट्स थ्रू that. सो आपने वो जो कचरे में जाने वाला था, जो लैंडफिल में जाता था प्लास्टिक का पाउच या कुछ भी, वो आपने यूटिलाइज कर लिया। कांच के बॉटल अगर बहुत इकट्ठे हो गए, आपको नहीं चाहिए, तो आपने उसको वापस रिसाइकलिंग में बेच के आपने इसको एनकैश करके कुछ बाइंग कर लिया। तो ये
so that is only for farmse products, मतलब ये जो वेस्ट है तो कुछ भी हो गया, कोई भी हो सकता है।
तो रद्दी is like पेपर तो कोई भी हो सकता है। हाँ।
एंड uh, मतलब that is for our store, मतलब आप farmse के स्टोर पे कुछ भी एनकैश करा सकते हैं वेस्ट देके। So it is for newspaper waste, it is for dried plastic pouches of milk जो हर घर में रोज के दो दो तीन तीन निकले।
तो ये आइडिया कहाँ से आया आप लोगों को?
So actually as I said, हम लोग फार्म के बहुत क्लोज रहे हैं, and I am something I I personally practice holistic health and wellness. मैं सस्टेनेबिलिटी के बहुत क्लोज रहता हूँ, तो मैं अच्छा खाना, अच्छा रहना और प्लास्टिक से दूर रहना मेरा हमेशा से एक मोटो रहता है। मतलब इनफैक्ट मैं घर से निकलूँगा शॉपिंग के लिए भी तो मैं अपनी बॉटल साथ में कैरी करता हूँ। I don't believe कि जहाँ पॉसिबल हो सके मैं वो बिस्लरी टेन मिनट्स के कन्वीनियंस के लिए मैं वो दस रुपये की बिस्लरी नहीं लेता हूँ। सो वो क्योंकि प्रैक्टिस बचपन से थी मेरे में, and after travelling a lot to Europe and US मैंने कहा यार वहाँ के लोग इतने विजिलेंट हैं एनवायरनमेंट को लेके, why should we not be there in India? क्योंकि इतना pollution, you see Pirana in Ahmedabad, कितना लैंडफिल में हम कचरा इकट्ठा कर रहे हैं। सो, मुझे लगा कि एक बिजनेस में, मतलब business should be a circular economy. आप जो दे रहे हैं लोगों को वो वापस टर्न होके आपके पास आए, and then you again end up creating a circular economy, ताकि एनवायरनमेंट में नया वेस्ट नहीं जनरेट हो रहा हो। और वो ही क्योंकि मेरा इंक्लिनेशन था, आई केम अक्रॉस हार्दिक भाई and this whole concept, and we started it, it is successfully running. There are people, so we also encourage bring your own container. So अगर आप ऐसा है कि यार मैं यार यश रोज़ mukhwas खा रही हूँ, मुझे अब नया वेस्ट नहीं करना है, तो can I get it in bulk for my own consumption? So a lot of consumers bring their own containers. ये लो मेरा स्टील का डब्बा, इसमें आप मुझे ढाई सौ ग्राम mukhwas डाल के दे दो। So we give them a special discount because they we end up saving on the packaging and they end up saving on that cost.
packaging.
और we ultimately give a win win to the environment also कि एक नया वेस्ट हम नहीं जनरेट कर रहे उसके लिए।
तो इतने अच्छी अच्छी चीज़ें आप कर रहे हो, कुछ अवार्ड्स वगैरह आप लोगों ने विन किए हैं या अभी स्टार्ट हो रहा है?
सो बेसिकली हम लोग ने ऐसे ही हमारे हैम्पर सेलिब्रिटीज को भेजे थे।
लाइक सोहा अली खान, गौहर खान, आप हम लोग के इंस्टाग्राम के पेज पे भी देख सकते हो। उन्होंने हमारा प्रोडक्ट इतना पसंद आया कि वो लोग usually like they charge bomb, like they charge in lakhs amount. हमने एक पैसा नहीं दिया उनको and they have liked our product so much कि उन्होंने अपने पेज पे भी पोस्ट किया। इनफैक्ट उन्होंने हमको मैसेज किया कि हमको ये प्रोडक्ट इतना अच्छा लगा कि आप हमको ये प्रोडक्ट वापस भेजो। So it's it's a great achievement for us because पैसा देने के बिना लाइक पाँच लाख पैसे दिए नहीं उसके।
ji, very congratulations.
मतलब getting our product approved from people like this and, uh, they're taking out time to get back to us is something that proves our product. And other than that, also recently, uh, at Surat, we got Times Award for the best D2C brand of the year. And, uh, we have featured in Your Story, uh, Times, uh, Dainik Bhaskar, uh, Your Story, all kinds of new startup pages that you, you can see. And, uh, I think other than that, uh,
We have a good community on Instagram around 13K, which is like a, it's all organically,
organic. So we've never done, uh, till now any, uh, aggressive online marketing.
any paid
हमारा अभी तक का मार्केटिंग बजट साल का शायद लाख सवा लाख रुपए भी नहीं होता है, जो हम एग्जीबिशंस में स्पेंड करते हैं मेनली। बट, uh, ऑर्गेनिकली हम यहाँ तक पहुँच पाए तो हमको लगता है that product and the achievement that we hear from these celebrities is a award for us. And of course अभी जो रिसेंट सूरत में अवार्ड मिला best D two C brand of the year, so that gives a boost to us. But हम अपने काम की तरफ एकदम मतलब फोकस्ड हैं कि this is what we want
focus.
So Yash and Vaishali, बड़ा अच्छा लगता है आपके सक्सेस स्टोरी सुनते।
to do.
आई एम श्योर आप भी कुछ एक बिजनेस पीपल की सक्सेस स्टोरी को सुन के इंस्पायर होते होंगे। Could you just relate one और टू इंसिडेंट्स या वन और टू सच बिजनेस पीपल जो आपको नॉन कॉम्पिटिटिव होने चाहिए और अननोन होने चाहिए?
I think, uh, I recently read Shoe Dog and I'm very much inspired by Phil Knight. So that person coming from, uh, मतलब उसका पैशन सिंपल शूज था, uh, uh, मतलब शूज में उनको कुछ करना है।
बट मुझे अननोन लोग चाहिए।
अच्छा, अननोन लोग में
I think Shark Tank के काफ़ी एग्जाम्पल्स ले सकते हैं हम, जैसे कि वो I forgot the name, farm का।
जैसे चलो आपके फ्रेंड सर्कल में ही कोई बताइए ना।
I think my inspiration in my close circle, uh, is Rajkumar. So, uh, because, uh, जो मैं उनसे, so inspiration personally जो मुझे राज से मिलती है, because हम दोनों as a individual बहुत different set of individuals हैं। मतलब I am, I am somebody जो चीज़ को एकदम तरीके से systematic plan से करता है, and Raj takes things as it comes to him. So what I learn from him, uh, is, uh, living the life to the fullest, uh, tension free, you stay in the moment, live happily, uh, enjoy the moment. And, uh, s-, the second inspiration I draw a lot is from my father. So, uh, जैसे मैंने बोला कि, uh, twenty-five, 27 years ago, my dad also started, like it was his startup of, मतलब हमारी family, Pali is a city of textiles.
आपको वहाँ से कपड़ा, कपड़े से रिलेटेड इंडस्ट्री में लोग मिलेंगे। 95 में या 94 में जब डैड ने सिल्वर यूटेंसिल्स का सोचा, तब वो इंडस्ट्री में हमारा कोई बैकग्राउंड भी नहीं था, but dad started it and today we are the only factory in western Rajasthan जो purest article since 27 years supply करती है। And my dad has made a reputation, उसमें उन्होंने एक गुडविल बनाया। तो मैं उनसे ये सीखता हूँ कि एक रॉक, मतलब आई हैव सीन कि वो पहले जो भट्टी होती थी जहाँ चांदी पिघलती है उसके पास बैठते थे बचपन में, एंड आज वो 2-3 फ्लोर्स का जो हमारा फैक्ट्री प्लस ऑफिस है वो over the 27 years of journey खड़ा हुआ है। So it was not the comfort at day one, and same is I believe in my business that I draw कि डे वन से मुझे कंफर्ट नहीं मिलेगा। I need to leave all the comforts and start building it from scratch. And मुझे गुडविल बनाना है पापा के जैसे। उन्होंने 20 से, मतलब आपको पता है सिल्वर और गोल्ड में आप थोड़ा सा इधर उधर करके people can make a lot of money, but उनके लिए अब लोग इसके लिए उनके पास आते हैं क्योंकि वो 27 ईयर्स से सेम गुडविल के साथ में माल सप्लाई करते हैं। And same is what I want कि farmse को भी लोग 50 साल बाद भी एक क्लीन इंग्रेडिएंट के ब्रांड देखें, नथिंग नॉट समबडी के जो चीट करके माल बेच रहे हैं या जो हम बोल रहे हैं वो हम दे रहे हैं। That should be our, uh, core model. So I think I draw a lot of inspiration.
We are missing Raj today. Next time मैं चाहूँगा कि जब he is in Ahmedabad, I would like to spend some time with him और हम bizruptors के माध्यम से उनसे मिलना चाहेंगे।
100%. Surely, surely. I think it, it will be a very good conversation. Uh,
If it's of like.
so हम तीनों स्कूल से फ्रेंड्स हैं, तो, uh, uh, the relationship that Raj and Vaishali share is also easy for me कि मुझे ज़्यादा समझाना नहीं पड़ता है राज को कि वैशाली ने ये क्यों किया या ये क्यों किया रहेगा। सो, वो डायनामिक्स हम लोग के लिए बहुत अच्छा सेट हो गया है। एंड
चलिए, we are coming to the end of this wonderful episode. थोड़े से दो एक क्वेश्चंस बाकी हैं, वो मैं आपसे पूछता हूँ। उसमें पहला है scoop. Scoop is your success code of ordinary people. You know, every person is basically ordinary and a time comes in his or her life when they think that they want to become extraordinary, और वो कोड को वो अनकोड करते हैं and they start on the success journey. Tell me, what is your scoop?
I think my scoop is, uh, hustle, keep trying. So, uh, जैसे, uh, मेरा फर्स्ट इंस्टेंस जो मैंने आपको कहा था, मेरा ट्रायल था कि I went to that, uh, yoga studio randomly, उन्होंने मुझे कनेक्ट कर लिया, उनसे भी मैं मिल लिया, and then she connected me to somebody. तो मेरा ट्रायल्स चलता रहा। मैंने जब, uh, हमने सितंबर में जब हमारा लो था, तब मैंने ऐसा नहीं सोचा कि यार, मतलब मेरे like internally I never wanted कि farmse should stop, it was our brain child, हमने उसको बड़ा किया, तो I kept, मैं उस पर लगा रहा डे और रात, कुछ ना कुछ सोच के हम कुछ ना कुछ करते रहे, रुके नहीं। So we kept on moving and now we are start, मतलब इट इज आफ्टर 3 इयर्स, जो 1000 दिन वाला मंत्रा लोग बोलते हैं, it is not simply said कि 1000 दिन, it's Scientifically and logically it has some value कि आप लगे रहो, लग, लगे हुए करते रहो एंड ऑटोमेटिकली आपको ग्रीन सिग्नल्स और कहीं ना कहीं से आपको आउटकम्स मिलते रहेंगे। And it is not once, मतलब आफ्टर कोविड ऑल्सो बिजनेस में हमको बूस्ट आया, उसके बाद हमने एक लो भी देखा, there were relationships that didn't work out, हमने कुछ पार्टनरशिप्स की वो वर्कआउट नहीं हुई, बट अल्टीमेटली मुझे लगता है भगवान ने एक पाथ क्लियर रखा, राइट चीज़ें राइट टाइम पे होती रही, हम बस उस पाथ पे लगे रहे, रुके नहीं, रुके नहीं तो हम आज यहाँ पे हैं, रुक जाते तो शायद हम कहीं और होते।
वैशाली, आपका scope.
सो मेरे को जल्दी उठने की आदत नहीं है, मेरे को नींद चाहिए आठ नौ बजे तक। तो अभी हम एक सात्विक मूवमेंट करके एक कोर्स है जो हम ले रहे हैं। तो यश ने मुझे बोला कि ये कोर्स लेना है तो अपने पास दो स्लॉट है, एक तो छः से सात का या फिर आठ से नौ का। तो मैंने बोला ऑफकोर्स आठ से नौ, क्योंकि मैं तो छः से सात नहीं उठ सकती हूँ। यश ने बोला नहीं अपन छः से सात ही लेंगे। मैंने बोला मेरे लिए उठना ही पॉसिबल नहीं है। उसने बोला ट्राई तो करते हैं। और अब, अब मेरे लिए इतना ईजी हो गया कि अगर मैं, मेरे को अपना तो साढ़े पाँच मेरी नींद खुल जाती है और वो मुझे क्लास लेने के लिए इतना मज़ा आता है बिकॉज उसमें कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। एंड आई थिंक अभी मेरे को पूरा दिन एकदम एनर्जेटिक लगता है कि मैं मेरा वो कोर्स काम ले लिया, घर का काम कर लिया, ऑफिस पहुंच गए, टाइमली सो गए, पूरा काम हो गया। एंड लाइक आई थिंक उसने मुझे इतना मोटिवेट किया, अदरवाइज तो मैं छः सात बजे उठ ही नहीं सकती और मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी। तो मेरे लिए कि अगर कुछ कर रहे हो तो अगर कोई किसी ने कुछ बोला है तो वो कोई अच्छे के लिए ही बोल रहा है, अगर सुनो सबकी और करके देखो, क्या पता तुम कर भी सकते हो।
On this note I thank you for coming on our podcast. हमें बड़ा अच्छा लगा, आपकी कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग है and I am sure viewers will also.
I think likewise it was a very good communication for us.
We have got the opportunity to be on your page and like people को हमारी स्टोरी पता चली।
I think communicating with you, because you help a lot of small entrepreneurs grow. And I think your story, because I asked you this, that 1999 में you started helping businesses to grow. So how come you thought it in that time and then you had a vision? You said कि मुझे भी यश एक दो साल बहुत difficulty हुआ, but then you had a vision कि यार मुझे ये करना है, I want to help, help startups or entrepreneurs who are at small scale to grow. And, uh, I think that is a very inspiring thing to listen, because 1999 में ये सोचना कि मैं startups को help करके grow करूँगा, SMEs को जब वो लोग term समझते भी नहीं थे, it is something. And now I think you of course have expanded globally, so it is a great story and inspiration to listen.
My pleasure और बड़ा अच्छा लगा। So you know sometime soon I would love to have Raj on the show, you know I have your promise on that.
100%.
ठीक है, so all the very best to both of you
Thank you,
Thank you.
and
thank you.
Thank
looking forward to achieve 1000 crores in very near future.
<laughs> Very soon. And looking forward to have you at the store with the waste. So you can of course reduce your wastage and buy something from us.
चलिए, all the very best to you.
thank you.